आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहे हूं मसालापात की रेसिपी मसालापात महराश्ट्रक की फेमस रेसिपी है और सभी लोग इसे अलग अलग तरीके से बनाते हैं यहाँ पे आज हम मसालापात को कूकर में बनाएंगे और बहुत ही ज्यादा टेस्टी बनेंगे यहाँ आपका यह जो मसालापात है यह इतना टेस्टी बनेगा कि आप होटेल की बिर्यानी और पुलाव को भी पूल जाओगे तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले तो आप सबसे पहले मसालापात बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कब बासमती चावल लिये है यहाँ पे आप कोई भी चावल से इस मसालापात को बना सकते हो चावल को हम दो से तीन बार पानी से अच्छे से दो लेंगे यहाँ पे मैंने चावल को अच्छे से दो लिया है अब चावल में हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इस चावल को 10 से 15 मिनिट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि चावल थोड़े से फूल जाए यहाँ पे 10-15 मिनिट हो गए है आप देख सकते हो चावल अच्छे फूल गए है चावल में से एक टेबल स्पून तेल डाल दिया है जैसे हमारा तेल हलका सा गरम हो जाए हम इसमें दाल चीनी का एक छोटा टुकड़ा मरी के दाने या फिर काली मिर्च के दाने यहाँ पे एक टुकड़ा बाद या और दो से तीन लॉंग डाल देंगे इसके बाद हम यहाँ पे एक तेज पत्ता डालेंगे और साथ में एक टेस्पून जितना जीरा डालेंगे यहाँ पे यह जो साबुद मसाले है इसे मसाला बाद का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा अब हम यहाँ पे एक नीच अद्रक का कीसा हुआ टुकड़ा डालेंगे साथ मैंने यहाँ पे दो से तिन ल आप देच सकते हो हमारे मसाले अच्चे से तिल में सौते हो गए हैं, तो इसे स्टेज़ पे हम यहाँ पे दो टेबल स्पून जितना सुखा हुआ नारील टालेंगे, इसमें मसाला बात पे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा, तो आप इसे बिल्कुल skip ना करें अब यहाँ पे मैंने एक medium size की roughly cut की हुई प्याज ली है यहाँ पे आप प्याज को chop करके भी डाल सकते हो प्याज को मसाले के साथ अच्छे से mix कर लेंगे और हलका सा प्याज का color change हो जाए उसके बाद हम इसमें vegetables डालेंगे तो यहाँ पे मैंने थोड़े से बिंज लिये है इसी के साथ आधा मैंने यहाँ पे गाजर लिया है थोड़े से हम यहाँ पे मटर के दाने लेंगे और साथ में एक medium size का roughly cut किया हुआ आलू डाल देंगे तो यहाँ पे vegetables आप अपने पसंद के हिसाब से थोड़े कम्याज ज्यादा कर सकते हो आपको जो भी vegetables ना पसंद हो उससे आप skip भी कर सकते हो तो vegetables को इस तरह से अच्छे से mix कर लेंगे हमारे vegetables अच्छे mix हो जाए उसके बाद हमें इसमें दो medium size के टमाटर की puree डालनी है यहाँ पे आपको टमाटर को घीज के डालना है ताकि मसाला बाद का टेस्ट बहुत ही अच्छा है इसी के साथ एक टेबल स्पून जितना काश मेरी लाल मिर्ज डालेंगे अगर आप स्यादा तीखा पसंद करते हो तो लाल मिर्ज स्यादा भी डाल सकते हो आदा टीच्पून जितना हल्दी पाउडर, एक टीच्पून जितना नमक और साथ में मसाला बाद को एक दम बढ़िया टेस् देने के लिए एक टीच्पून जितना गरम मसाला डालेंगे अब यहाँ पे थोड़ा सब बारिक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो अब आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा बहुत ही अच्छा मसाला बात के लिए मसाला बनके बिलकुल तयार हो गया है जैसे ही सारे वेजिटेबल्स अच्छे से मिक्स हो जाए फिर हम यहाँ पे हमने जो राइस को पिगो के रखा है उसमें से सारा पानी निकालके यहाँ पे डालेंगे तो इस तरह से चावल को डालके चावल को हम अच्छे से जो वाजेटेबल से इसके साथ मिक्स कर लेंगे यहाँ पे चावल का दाना तूट न जाए इसका आपको बह हमने 10-15 मिनिट के लिए चावल को बिगो के लिया है इसलिए चावल बहुत ही आसानी से तूट जाएंगे तो अगर चावल का दाना तूट जाएगा तो हमारे मसाला भात का दाना भी तूट जाएगा तो आप इस तरह से हलके हाथों से चावल को अच्छे से वेजिटेबल के ले रहे हो उससे दुगना आप यहां पे पानी डाल दीजिए अगर आपको खिला खिला चावल पसंद है तो आप यहां पे जितना चावल ले रहे हो उससे दुगना पानी डाले अगर आपको थोड़े से सौफ चावल चाहिए तो आप यहां पे थोड़ा ज्यादा पानी भी डाल सकते हो, अब इस तरह से ढकन लगाके पानी में उबालाए तब तक इसे ऐसे ही छोड़ देंगे, तो आप देख सकते हो दो-तीन मिनिट में पानी में अच्छा उबाला गया है, तो अब हमें इसे प्रेशर कुक कर रहा है, तो यहाँ पे कुकर का ढकन लगा देंगे, और आप ही खतम होने देंगे तो लगबग 10-15 मिनिट में हमारा कोकर का सारा प्रेशर खतम हो गया है और अब हम इस मसालाबाद को चेक कर लेंगे तो यहां पे मैंने कोकर को खोल दिया है और आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा हमारा मसालाबाद बनके तयार हुआ है देखते ही खाने का मन करें ऐसा खिला खिला चावल बनके तयार हो गया है तो अब हम इस मसालाबाद को खलके हाथों से मिला देंगे और गर्मा गरम इसे सव करेंगे तो सब्सियों से भरपूर जब भी आपको कुछ खाना हो और हल्दी और टेस्टी तो आप इस मसालाबाद की रेसिपी को ट्राई कर सकते हो आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे मसालाबाद बनके तयार हुए है यहाँ पर मैंने मसालाबाद को दही और सलाड के साथ सव किया है तो आप इस मसालाबाद की रेसिपी को जरूर ट्राई करें और आपके एक्सपेरियंस मुझे कमेड़ बॉक्स में जरूर बताईए रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल ना भूले फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए थैंक्स पर वाचिंग